नमस्कार दोस्तों हमारे इस वीडियो चैनल बीपीसी लर्णिंग में आप सभी का स्वागत है आज का हमारा इस वीडियो का टोपिक है Molecular Formula, Structural Formula, IUPAC Names of Members of Alkines इस वीडियो में हम Alkines के कुछ members को study करेंगे उनका IUPAC Names study करेंगे, Structural Formula और Molecular Formula भी study करेंगे अब तक हम Alkines और Alkines के बारे में पढ़े चुके हैं और इस वीडियो में हम Alkines के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले आपको General Formula याद होना चाहिए Alkines के लिए General Formula क्या है? अगर आपको General Formula याद है, तो आप अराम से members को बना सकते हैं आप सिर्फ General Formula याद रखिए और उससे आपके member बन जाएंगे यह दिराइव हो जाएंगे Alkines के लिए General Formula है, CnH2n और Alkines के लिए General Formula क्या था? आपको हमने पिछी वीडियो में study किया था CnH2n-2 Alkines के लिए General Formula था CnH2n-2 आप इस तीनों General Formula को याद रखिए और आप Alkines, Alkines और Alkines के सभी members को असानी से derive कर सकेंगे इन General Formula की help से यह है Alkines के यह General Formula इसमें Carbon है N और Hydrogen होगे 2N यादि आप इसको simply समझे कि अगर हम 2 Carbon ले लेते हैं तो Hydrogen हो जाएंगे 4 और यह बन जाएगा इत इन, इत आता है हम पहले पढ़ चुके हैं 2 Carbon के लिए और यह जो E N ही इन है यह यूज होता है Double Bond के लिए अगर हम यहाँ पे N की जगे 3 लिख देते हैं तो C 3 हो गया आपकोर H 2, 3 या 6 यह बन जाएगा Propene यह हम पहले श्टड़ी कर चुके हैं कि Prop आता है 3 Carbon के लिए और E N आता है Double Bond के लिए आप Main क्या करिए आप Main सिर्फ General Formula को याद रखिए अगर हम Alkane का एजम्पल लें इसका General Formula है C N H 2 N प्लस 2 और यहाँ पे Carbon N की जगे हम रख दें 2 तो H आ जाएंगे 6 क्योंकि 2 तू जा 4 प्लस 2 6 तो यह क्या बन जाएगा हम पहले पढ़ चुके हैं मैं समझाने के लिए दिखा रहा हूं यह बन जाएगा इत N इत दो कार्विन के लिए और N आता है सिंगल बॉंड के लिए जहां Carbon Carbon के लिए सिंगल बॉंड परजेंट होते हैं उसके लिए यूज होता है N अब यह समझे लिए N होता है सिंगल बॉंड के लिए इन होता है डॉल बॉंड के लिए यह जो इन है और Y and E यह होता है ट्रिपल बॉंड के लिए तो यहां तक हमने कुछ बैसिक स्टडी किया अब हम कुछ मेंबर्स को प्रोपर स्टडी करेंगे चलिए शुरू करते हैं तो पहले हम दुबारा से जनरल फॉर्मूला लिक लेते हैं ताकि आपको एजली समझ आ जाए कि कैसे मेंबर्स को हम जनरल फॉर्मूला की मदल से बना सकते हैं तो इथीन के लिए जनरल फॉर्मूला है C हैं H2N C कार्बन H हाइडरोड तो अब आप देखिए अगर हम थैंक की चालिया है 2 रख लेते हैं तो H आपको दोबारा इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यह इंपोर्टेंट है A double bond के लिए A single bond के लिए और Y and E I triple bond के लिए और 2 carbon के लिए कुछ होता है तो इसको हम कैसे structural formula इसका बना सकते हैं आप 2 carbon को जोड़ दीजिए पहले double bond से और अब एक चीज़ देखिए हर एक carbon चार bond बना सकता है लेकिन यहां पे इस carbon ने भी 2 bond बनाये हैं और इस carbon ने भी और अब हमारे पास 4 hydrogen बचते हैं तो हम ऐसे जोड़ देगे hydrogen को तो अब आप count कीए इस carbon के भी 4 bond complete है और इस carbon के भी 4 bond complete है क्योंकि इस carbon के 4 bond किस तरह से complete है इस ने double bond यहां पे बना है इसका और 2 hydrogen इसके सांद चुटे हुए है अब अगर हम इसी तरह से carbon कर देते हैं 3 तो hydrogen हो जाएंगे 6 क्योंकि 2, 3 या 6 अब इसको हम बोलते हैं प्रोपीन इन आप जानते हैं double bond के लिए और प्रोपीन जोता है तीन carbon के लिए तो इसको हम इस तरह से तरह कर सकते हैं इसका structural formula आप देखिए आप क्या कीजिएगा तीन carbon को जोड़ दीजिए और यहां पे double bond रख दीजिए अब आप simply count कीजिए कि हर एक carbon के कितने bond बने हुए है इस carbon ने जिर्फ एक bond बनाया है तो इसके साथ आप तीन hydrogen जोड़ दीजिए अब इस carbon के चार के carbon complete है एक यहां से यह carbon के साथ जुड़ा हुए है और तीन इसके साथ hydrogen जोड़ हुए है अब आप इस carbon को count कीजिए इसके 2 bond है तो आप इसके साथ H को जोड़ दीजिए तो अब इसके भी carbon complete होगए और हमारे पास एक H को और बचता है क्योंकि हमारे पास थे 6 hydrogen तो इसके 3 bond है इस वाले carbon के बीच वाले के double bond इस side or signal यहां पे तो आप इसके साथ एक H जोड़ दीजिए और इस त्रहें से आप प्रोपीन को ड्रा कर सकते हैं तो अगर अगर हम कार्बन की संखेट चार कर दें तो hydrogen हो जाएगे 8 यह formula के अउसार है क्योंकि आप देखिए यहां पे carbon के साथ अगर N है तो hydrogen है 2 N याली 2 उने तो इसको हम बोलते हैं beauty तीन आप जानते ही है double bond के लिए और प्यूट होता है जहां इसको देखिए तो आप इसको देखिए अब हम इसको किस रहें से ड्रा कर सकते हैं इसके structural formula के लिए आप 4 carbon को जोड़ कीजिए और यहां पे double bond कर देखिए अब आप count कीजिए कि इस carbon के कितने bond complete है और हर एक carbon चार बोल बनाता है या आप जाते ही है तो उसके चार बोल complete कर दीजिए आप इसके साथ H3 के जोड़ सकते हैं या फिर आप इसको H3 को नहीं लिगने की बज़ए आप ऐसे ही निखा सकते हैं और अब आप देखिए इस carbon के भी 2 ही bond complete है तो 2 H यहां पे जोड़ दीजिए आपके पास 8 hydrogen है और अब तक हम ने huge किये यहां पे 5 तो अब आप इस carbon को देखिए इसके सिरफ 3 bond complete है 2 यह और 1 यह आप इसको यहां में भी जोड़ सकते हैं और उपर भी जोड़ सकते हैं तो अब आप देखिए हमारे H यूंज हो गए 1 2 3 4 5 6 अब हम 2 hydrogen को यहां में जोड़ सकते हैं अब आप इसके bond count कीजिए 1 2 3 4 और इस तहें से हम कुछ members को study कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए आपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए THANK YOU